नमस्कार, PluginIndia में वापस से आपका एक बार फिर से स्वागत है और आ, मैं हूं अतुल गोपाल और आज हम लोग आपके लिए लेके आए हैं DEXPRESS नाम के कंपनी की METTLE नाम की ये गाड़ी को। DEXPRESS करीब दो तीन साल पुरानी एक बॉम्बे बेस्ड कंपनी है जो कि करीब 200 ऐसे गाड़ियां बेच चुकी है अभी तक। ये गाड़ी एकदम बेहतरीन गाड़ी है ऐसे छोटे बिजनेसेस के लिए या फ्लिपकार्ट, अमेजोन जैसे डिलीवरी बॉयज़ के लिए जो कि लगेज ज़्यादा लगना चाहते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे कि आपके पास में पीछे जगह है रखने के लिए, आगे जगह है रखने के लिए और आप बीच में भी सामान रख सकते हैं। तो ये स्पेशलिस्ट कार्गो व्हीकल है, सिंगल सीटर है, लेकिन पीछे में एक सीट भी डाल सकते हैं आप। गाड़ी दिखने में कोई ज़्यादा क्या कहते हैं ब्यूटीफुल तो नहीं कह सकते हैं ऐसे, लेकिन अगर आप इसे कंपेयर करेंगे आ, इनके जो दूसरे मॉडल्स के साथ में, तो जो फिट्स एंड फिनिशेस की क्वालिटी है वो एकदम बढ़िया है। आ, आप देखेंगे कि इसका जो चैसी है वो एक यू शेप का ट्यूबुलर चैसी है। आ, कंपनी का ये मानना है कि इस यू ट्यूब की वजह से आपके पास वजन ढोने की जो कैपेसिटी है वो काफ़ी हो जाती है। आ, हम लोग को जो कहा गया है कि इस गाड़ी में ड्राइवर को इंक्लूड करके आप 200 किलो तक का वजन उठा सकते हैं। अब मानिए कि 60 किलो की गाड़ी है और उसके ऊपर में आपने 200 किलो का एक हाथी बिठा दिया है और वो हाथी को उठा के चल रहा है, ठीक है। आ, दोनों एंड के जो ट्यूब के हैं, एक एंड पे आपको हेडलाइट मिलेगी और उसी सिमेट्री में आप पीछे चले जाएंगे तो यहाँ पे आपको ब्रेक लैंप और टेल लाइट मिलेगी। तो इन अ वे डिज़ाइन थोड़ा सा अनोखा है, लेकिन आ, हमने पुराने एक एपिसोड में प्योर ईवी का भी जो ट्यूबुलर टाइप ऑफ डिज़ाइन की बात की थी, तो ये भी वही ट्यूब का डिज़ाइन है। बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है और मेरे को लगता है इलेक्ट्रिक गाड़ियां जो रहती हैं वो मानी जाती है अपने सिंप्लिसिटी की वजह से। आपके पास में एक बैटरी, एक मोटर और चैसी रहती है। तो इस चैसी को भी अगर आप सिंप्लीफाई करते हैं तो, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल एकदम क्या बोलते हैं प्योर डिज़ाइन के एक एलिमेंट में एक मेरे को बहुत अच्छी लगी है गाड़ी। अब हम गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं आ, और ये आपका स्पीडोमीटर कंसोल आ गया, आपको दिख रहा है, ठीक है। तो 105 किलोमीटर गाड़ी चल चुकी है। ओडोमीटर यानी कि अभी जो शुरुआत हुआ है ट्रिप का वो ज़ीरो किलोमीटर पे है। इस तरफ में आपको बैटरी के बार्स दिख रहे हैं। तो इस समय हमारे पास में एक दो तीन चार पाँच छः में से टोटल पाँच बैटरी का बार बचा हुआ है। और फाइनली ये वाला जो स्पीड है इसमें दो मोड हैं।
एक इको मोड है जिसमें आपको रेंज थोड़ी ज़्यादा मिलती है, और ये एक बटन दबाएंगे तो कमलेश जी ये देखिए ये पावर मोड पे आ जाता है, ठीक है। और एक बड़ी अनोखी चीज़ इस गाड़ी में ये एक सेफ्टी फीचर दिया हुआ है। आप ये जो ए देख रहे हैं यहाँ पे, ये काइंड ऑफ एक ऑटोमेटिक लॉक का साइन है। अगर आप अभी इस समय गाड़ी शुरू करेंगे तो आप देखिए कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है। अगर आपने एक बार ब्रेक दबाया तो ये रेडी नाम का साइन आ जाता है, और रेडी साइन आने के बाद गाड़ी हिलना शुरू होती है। तो एक काइंड ऑफ सेफ्टी फीचर है, जिसकी वजह से थोड़ा सा दिक्कत भी होता है, क्योंकि सिग्नल पे आप खड़े हुए हैं, रेड लाइट ऑन है, पंद्रह सेकंड के बाद में गाड़ी ऑटोमेटिकली वो लॉक मोड में या स्लीप मोड में चले जाती है, और फिर से उसको जिंदा करने के लिए आपको एक बार फिर से ब्रेक दबाना पड़ता है। तो कई बार आदमी वो भूल जाता है और उसकी वजह से थोड़ी सी तकलीफ हो सकती है, बट अदरवाइज आई थिंक इतना कोई ज़्यादा बुरा फीचर नहीं है वो। हैंडल बार स्टैंडर्ड है, स्विचेस भी ठीक ठाक हैं, ये हाई बीम लो बीम के स्विचेस हैं। आ, ये लाइट ऑन ऑफ हो गया। ये बड़ा इंटरेस्टिंग फीचर है, ये आपका हैजार्ड लैंप है। काफ़ी सारे गाड़ियों में हैजार्ड लैंप नहीं रहता है, तो एक hazard lamp on off switch हुआ, और ये आपका पावर और ऑटो मोड वाला स्विच हो गया, इको और पावर, और ये आपका इंडिकेटर्स हैं लेफ्ट राइट, एंड फाइनली ये आपका हॉर्न है। तो सिंपल सा हैंडल बार है। आ, ये छोटा सा आपको टंकी जो यहाँ पे दिख रही है, ये आगे में डिस्क ब्रेक लगे हुए हैं और ये हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक हैं। तो ये हाइड्रोलिक ऑयल के लिए उन लोग ने यहाँ पे टैंक दिया हुआ है। तो यहाँ पे एक और अच्छा फीचर दिया गया है जो आपको थोड़े से हाई एंड स्कूटर्स में मिलता है। कमलेश जी यहाँ पे दिखाइए, यूएसबी पोर्ट है ये, तो आपका मोबाइल चार्ज वगैरह करने के लिए बढ़िया है। हालांकि मोबाइल चार्ज रखने के लिए, फ़ोन रखने के लिए जगह ठीक से बनाई नहीं गई है। आ, ये आपको मैंने बताया चाबी है, ये लॉक करने के लिए हैंडल लॉक हो गया ये, और ये ऑन करने के लिए। और साथ में एक रिमोट भी आ रहा है इसके साथ में, बेसिक फंक्शनैलिटी है। इसको मैं ऑफ करता हूँ और अभी मैं इसको लॉक कर देता हूँ। और आपको एक चीज़ अच्छी बताता हूँ, ये देखिए आप गाड़ी चलाने की कोशिश कीजिए, मतलब अलार्म तो बज ही रहा है और साथ में व्हील भी लॉक हो रहा है, ठीक है। तो अब मैं इसको, ये देखिए वाइब्रेट कर रहा है अपने आप से, ठीक है, डिस्को। बस अभी मैंने अनलॉक किया तो ये सारे अलार्म्स बंद हो गए। ओके, तो आ, ये गाड़ी की सुंदरता थोड़ी सी बढ़ गई है हमने अपना बॉक्स निकालने के बाद में। फंक्शनैलिटी बहुत है गाड़ी के बारे में। आ, हम लोग की ज़्यादा करके आज जो ट्रायल हुए वो बिना लोड के गाड़ी के ट्रायल हुए, तो इसीलिए ऑब्वियसली परफॉर्मेंस से हम काफ़ी खुश हैं। बट हमें ऐसा लगता है कि गाड़ी लोड डालने के बाद भी एकदम बढ़िया परफॉर्म करेगी। गाड़ी के परफॉर्मेंस का राज आपको पीछे में लगाई हुई बॉश कंपनी की मोटर जो है। बॉश एक जर्मन कंपनी है जो कि काफ़ी लोगों जानते होंगे क्योंकि वो लोग फ्यूल इंजेक्शन पंप्स वगैरह में एकदम वर्ल्ड लीडर हैं। तो उन लोग ने अभी हाल ही में डाइवर्सिफाई किया है मोटर मैन्युफैक्चरिंग में, और जितने भी ईवी के मोटर्स मिल रहे हैं आज के दिन में मार्केट में, सबसे बढ़िया मोटर मेरे हिसाब से बॉश का ही है। तो बॉश की मोटर का परफॉर्मेंस एकदम लाजवाब है, आवाज़ बिल्कुल कम, स्मूथनेस है, टॉर्क एकदम बढ़िया है। तो सिग्नल पे अगर मैं गाड़ी चलाता हूँ तो मैंने ये देखा है कि कोई भी पेट्रोल की टू व्हीलर के आगे पहुँच जाती है गाड़ी, लेकिन 25-30 की स्पीड तक। उसके बाद ऑब्वियसली बाकी गाड़ियाँ इसको ओवरटेक कर लेती हैं। तो ये चीज़ जो है गाड़ी के बारे में मेरे को बहुत बढ़िया लगी, चलाने में एकदम मज़ेदार है। आ, थोड़े से बैठेंगे तो आपको एक क्रूज़र बाइक जैसे फीलिंग आती है क्योंकि आप काफ़ी नीचे बैठते हो। लेकिन आ, अब पहले पहले जब मैंने गाड़ी देखी तो मुझे थोड़ा सा डर लगा क्योंकि ज़्यादा करके जो गाड़ियां हैं जिनकी बैटरी फ्लोर के नीचे होती है उसमें थोड़ी सी तकलीफ होती है बैठने में, क्योंकि आपका पोस्चर जो रहता है वो ठीक नहीं रहता है, पैर का जो एंगल है वो काफ़ी ऊपर चले जाता है। लेकिन बाद में मैंने रियलाइज़ किया कि नीचे एक स्टैंड बना, फुटरेस्ट का स्टैंड बना हुआ है दोनों तरफ, उसकी वजह से आपका पोस्चर जो एंगल है वो ठीक हो जाता है। आ, एक सजेशन शायद जो मैं कंपनी को दे सकता हूँ कि यहाँ पे एक बैकरेस्ट का प्रोविज़न दिया जा सकता है। अगर पीछे लोड रहेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लोड ऑटोमेटिकली आपका बैकरेस्ट बन जाता है। लेकिन जब लोड नहीं रहता है तो यहाँ पे अगर एक बैकरेस्ट दे देंगे तो उससे थोड़ा सा सहूलियत हो जाएगी। चलिए अब एक काम करते हैं, आ, इस गाड़ी के हम बैटरी निकाल के आपको दिखाते हैं। ये यहाँ पे एक कवर है, आपने इस कवर को निकाला, चाबी सेम चाबी जो लगती है उसी में डालते हैं, ये निकाला और ये एक मेटल का लीवर है जो अब बाहर आ जाएगा। आपकी बैटरी अब बाहर आने के लिए तैयार। तो ये रही बैटरी, ठीक है। आठ दस किलो के आसपास वजन होगा, जो कि ज़रूरी है अगर आप फ्लीट ओनर हो और आप अगर बैटरी स्वैपिंग पे अपनी बैटरी चलाना चाहते हो, अपना फ्लीट चलाना चाहते हो। यानी कि बैटरी स्वैपिंग का मतलब ये हुआ कि आपने एक एक्स्ट्रा बैटरी खरीद ली, ये बैटरी पूरी चार्ज रहेगी, आपकी गाड़ी आती है डिलीवरी वाली, आपका जो ड्राइवर है वो बैटरी बदलता है दूसरे बैटरी के साथ में और आगे निकल जाता है। तो इसका मतलब ये कि आपके जो चार पाँच घंटे जाते हैं चार्जिंग में वो बच जाएंगे। ये सोल्यूशन फ्लीट्स के लिए ज़्यादा अच्छा है। अगर आप इंडिविजुअल ओनर हो तो आपको शायद इसमें इतना ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा। तो स्वैपिंग के लिए बैटरी का हल्का होना बहुत ज़रूरी है। अभी हम लोग ने क्या देखा है कि रिवोल्ट जैसे कंपनी में जाके बैटरी करीब 20 किलो के आसपास 22 किलो का वजन है, लोग स्वैप नहीं करना चाहते हैं। हालांकि कंपनी ने फ्री स्वैपिंग फैसिलिटी दी हुई है। क्यों? क्योंकि बैटरी का वजन ज़्यादा है। तो यहाँ पे जो वजन है वो एकदम बढ़िया है। एक के डब्ल्यू एच की बैटरी है, 60 वोल्ट 18 एम्पियर आवर की ये वाली बैटरी है। इसमें काफ़ी रेंजेस हैं। इसमें मेरे ख्याल से तीन तीन तरीके में आपको मिलते हैं। आ, एक साठ सत्तर किलोमीटर वाली है, एक नब्बे किलोमीटर वाली, एक सौ बीस किलोमीटर। अब एक सौ बीस किलोमीटर की जो बैटरी होगी उसका जो वजन है इससे दुगना होगा, ठीक है, क्योंकि बैटरी की भाराई उतना ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो एक चीज़ मैं आप लोग को दिखाना चाहता हूँ, ठीक है, आप यहाँ पे पास में आइए एक पर, ठीक है। तो ये जो है ये आप इंडिपेंडेंटली बैटरी को चार्ज करना चाहते हो गाड़ी के बाहर तो आपको पोर्ट बना के दिया हुआ है ये वाला। और ये जो है ये एक स्प्रिंग ऑपरेटेड प्लग है, तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे जाकर के बैठ जाता है इसके ऊपर। अब इसका फ़ायदा देखिए, इसका फ़ायदा ये है कि आपको कोई कनेक्टर मैन्युअली निकालना नहीं पड़ता है। जब आप बैटरी को इस पोजीशन में फिट करते हैं तो उसका एकदम परफेक्ट फिट बिठाया हुआ है, ऑटोमेटिकली वो जाकर के प्लग के अंदर बैठ जाता है। तो आपको ये दिखाते हैं। ओके, तो ये हमने बैटरी को अपने खांचे में डाला। तो ये आपको अगर आवाज़ आई आ, थोड़े से स्पीकर की चूचू आवाज़, मतलब कि बैटरी पोजीशन में आ चुकी है। ये आपने डंडा इसको अंदर डाला, ये चाबी ली, ये बंद किया और ये डन। तो शॉपिंग के लिए ये वाला मॉडल एकदम बढ़िया बना हुआ है, बैटरी का वजन भी ठीक है और इसी वजह से गाड़ी का वजन भी कम है, साठ किलो की गाड़ी है ये। तो आ, इसकी जो बैटरी की केमिस्ट्री है वो लिथियम आयन फॉस्फेट यानी कि एल एफ पी केमिस्ट्री है। एल एफ पी थोड़ी सी बैटरियां भारी होती हैं, लेकिन हम हमेशा कहते हैं कि L F P battery preferable इसीलिए है क्योंकि उसकी सेफ्टी ज़्यादा है और उसकी लाइफ ज़्यादा है, ठीक है। कंपेयर टू जो दूसरी एन एम सी बैटरी है इसकी ऑलमोस्ट दुगनी लाइफ मिल जाती है आपको। आप करीब हज़ार के ऊपर चार्ज डिस्चार्ज साइकिल्स कर सकते हो, यानी कि हज़ार बार आप गाड़ी को पूरा चार्ज करके पूरा डिस्चार्ज कर सकते हो।
यहाँ पे आपको रेंज दिखाई दे रहा है कि बैटरी में कितना है, आपके स्टेट ऑफ चार्ज क्या है, कितना आपके पास में परसेंटेज बचा हुआ है अभी भी। तो इस समय आपको पाँच बार यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, टोटल छः बार होते हैं। आ, तो मतलब रफली आप समझ लीजिए 85% आपकी बैटरी बची हुई है अभी भी। तो कल हम लोग ने जब टेस्टिंग किया था, हम लोग ने 85% से शुरू किया था और रफली 40% तक हम लेके गए थे। इसके लिए हमको 40 किलोमीटर लगे थे, मतलब 40 किलोमीटर चलाने के बाद में तो रेंज करीब 70 के आसपास मिल रही थी। लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखिए, ये गाड़ी लोड उठाने वाली गाड़ी है और हमारी जो टेस्टिंग हुई है वो खाली गाड़ी के साथ हुई है। तो हो सकता है कि 70 से गिर करके थोड़ा सा रेंज कम हो जाए 60 के आसपास में, क्योंकि जब चढ़ाइयाँ आती हैं तो असल बैटरी तभी खाई जाती है जब चढ़ाइयों में, फ्लैट में, हॉरिजॉन्टल में, डाउन में आपकी बैटरी ज़्यादा खाई नहीं जाती है। हाँ, एक चीज़ और बड़ी इंटरेस्टिंग है इसके बारे में कि जब गाड़ी ढलान पे जा रही है तो बैटरी अपने आप चार्ज हो जाती है, इसको कहते हैं रीजनरेशन। तो रीजनरेशन सारे कारों में तो आता ही है, लेकिन टू व्हीलर्स में रीजनरेशन काफ़ी कम देखा जाता है। तो इस पर्टिकुलर गाड़ी में आपको रीजन की फैसिलिटी भी दी गई है। अब आते हैं इसकी राइड क्वालिटी के ऊपर में। काफ़ी ठीक ठाक है, शॉक ऑब्जर्वर अच्छे बने हुए हैं। जो डिस्टेंस है, आप दोनों पहियों के बीच में बैठे हुए हो तो राइडर को कंफर्ट मिलता है थोड़ा सा। सीट भी एकदम इसकी ठीक ठाक है, सॉफ्ट है। आ, मैंने कहा कि बैक रेस्ट अगर रहता तो शायद ज़्यादा अच्छा रहता। आ, स्पीड ब्रेकर पे थोड़ा सा आपको धीरे जाना पड़ता है कंपेयर टू मोटरसाइकिल, क्योंकि अगेन लोड वाली गाड़ी है आपकी। लोड वाली गाड़ी आप देखोगे आपने लोड किया है तो आप ज़्यादा जोर की जाएंगे तो सारा आपका जो सामान है वो ऊपर नीचे करेगा, जो कि फ़ायदा नहीं है। और थोड़ा सा व्हील बेस इसका ज़्यादा है, आ, तो व्हील बेस थोड़ा ज़्यादा होने की वजह से आपको हल्का सा उस पर धीरे जाना पड़ता है। कंफर्ट वाइज चलाते वक्त पोस्चर ठीक ठाक है। ज़्यादा करीब करीब हमने जो 40-50 किलोमीटर कल गाड़ी चलाई उसमें ऐसा कोई बैक ट्रबल या ऐसा कुछ हुआ नहीं, तो उस हिसाब से मेरे को लगता है कि गाड़ी को हम ठीक ठाक मानेंगे as far as ride comfort और सस्पेंशन की बात करते हैं। गाड़ी की जो बैटरी है वो यहाँ इंडिया में बनी हुई है, लेकिन बाकी सब जो है वो सीकेडी में आ रहा है। तो अगेन हमेशा हम लोग प्लग इन इंडिया कहते रहते हैं कि इंडिया को ज़्यादा हम लोग को आपको एनकरेजमेंट करना है, और क्योंकि काफ़ी सारा इसमें स्टील का काम है तो हमें लगता है कि कंपनी के एक बार सेल्स वॉल्यूम बढ़ेंगे तो काफ़ी इंडिजनाइजेशन हो सकता है इसमें। डिलीवरी अगर आप अगेन फ्लीट वाले हैं तो आपको कनेक्टिविटी का एक फीचर मिलता है इसमें जिसका फ़ायदा होगा। तो उसमें गाड़ी के अंदर जीपीएस लगा होता है, तो आप अपनी फ्लीट को ट्रैक कर सकते हैं कि कौन सी गाड़ी कहाँ पे कितने बजे पहुंची, मैप पे मैप पे आपको दिखाई देगा। तो ये सारे फीचर्स हैं जो ऑप्शनल हैं लेकिन अवेलेबल हैं।
अगर आप मुझे एक चीज़ बोलेंगे जो इस गाड़ी के बारे में सबसे बेहतरीन लगा ऐसा कार्गो बाइक, वो है इसकी मोटर। I think Bosch को एक सल्यूट देना चाहिए इस जर्मन कंपनी को। इन लोग ने बहुत ही बढ़िया काम किया है। इतनी टॉर्क मैंने शायद सिर्फ चेतक में देखी है और शायद चेतक में भी बॉश की मोटर लग रही है। तो आप समझ लो चेतक जैसी इसकी पूरी की पूरी रनिंग है। आ, एक सजेशन कंपनी को शायद मैं देना चाहूँगा। अभी कल जब मैं इसको चला रहा था तो काफ़ी बारिश हो रही थी, तो आ, मेरे पास मोबाइल फ़ोन था जो भीग रहा था, मेरा रेनकोट तो मेरे सामान को ढक रहा था। मैं किराने के आइटम लेने के लिए मार्केट यार्ड गया हुआ था पूना के। तो आ, उस समय मेरे को ऐसा लगा कि अगर एक यहाँ पे सामने कोई एक छोटी सी लॉकेबल एरिया होती जिसमें मैं अपना मोबाइल उस समय डाल सकता, तो शायद मेरी टेंशन कम हो जाती ज़िंदगी के। तो ज़्यादा कोई दिक्कत की बात नहीं है, I am sure company कर सकती है ये। आ, बाकी as a cargo vehicle I think possibly India में फ्लिपकार्ट वालों के लिए, अमेज़ॉन वालों के लिए तो ये गॉडसेंड है। एंड मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी अपने घरों पे डिलीवरी बॉयज़ को अब इस कंपनी, इस टाइप की गाड़ी में आना आते, आते आना देख, देखना शुरू कर देंगे जल्दी।